बच्चों को घर चोड़ने जा रही स्कूल बस में अचानक आग लग गई ड्राइवर ने बस को रोका और टीचर की मदद से बस में सवार बच्चों को सुरक्षित बाहर निकाला हालाकि आग की लप्टे तेज होने से बच्चों के बेग जल गए सूचना के बाद मोके पर पहुँचे स्कूल प्रबंदन के लोगों ने परीजन को सूचना दी और बच्चों को घर बिजवाया मोके पर पहुँची दो फायर ब्रिकेट ने जब तक आग पर काबू पाया तब तक बस जल कर खाक हो चुकी थी माना जा रहा है कि बस में शोर्ट सर्किट से आग लगी इंजन से पहले दुआ उटना शुरू हुआ बस के इंजन से आग भड़कने लगी थी देखते ही देखते के बिन धूदू कर जल उठा बतादे हदसे के वक्त बस में दस से बारा बच्चे सवार थे शुपुरी से यूसुफ खान की रिपोर्ट कि इस इस बस में थे और बच्चों किस्तिती हैं इस स्कूल से कितने बच्चे सवार उपर निकले ते इस सर अभी आइडिया नहीं है एक्जाम चल रहा है बच्ची पाली में आते हैं लेकिन 30 अबबस चुड़न तो हैं कि अच्ची बस जाए बने आपको क्या बताया नहीं मेरे पास जो है दूसरे रिसोर्स सिफ होना यह था मेरी अभी बात हो कि अधिया नहीं नहीं सारी बसों के सब चेक होते हैं बकाई दो ऐसा नहीं है उसमें जो फाइर ने पकड़ने इतना थे तो उसी इसे तो उनोंने क सब्सक्राइब करते हैं कि अच्ची बच्चों को सबसे पहले उता रहा रहा है तो आगे से इंजन से आग लगी तो क्या कारण हो सकता है क्या लग रहा है इस बच्चों कोई नुक्सान नहीं है सबसे पहले बच्चों को अमने उता रहा है फूरे 25 बच्चे देम लगे उनको उठाने पाई जब तक आग बहुत तेज हो बहुत हो बच्चे उसमें दस्वारा बच्चे देजा और तो सब्सक्राइब नहीं था जब सक उसमें आग लगना फूरे 25 बच्चों को उतारा उसके पास सिलेंडर से आग को बजाया तो आग जादा हो गई थी बस बच्चों को तुरच्चत निकाल लगे ना में आप गोटू दाकर